Hello everyone, welcome to Study IQ। Study IQ के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा 2 जनवरी के current अफेयर। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको रिमाइंड करा दूं कि 5 जनवरी से पहले अगर आप RBI का ग्रेड बी का कोर्स खरीदते हैं तो आपको 10,000 नहीं सिर्फ 7,000 रुपये पे करने हैं। आपको ये कोड यूज़ करना है GGCA, clear. और 17 तारीख से लाइव क्लास स्टार्ट होगी और मेरी जो क्लास है वो आज से यानी 2 तारीख से शुरू हो जाएंगी प्री रिकॉर्डेड। आज मैं 2-3 स्कीम्स हैं जो मैंने प्लान करी हैं, जैसे PM जनमन योजना और PLI production linked incentive वगैरह, इन पे वीडियोस बनाऊंगा तो वो शाम तक मैं डाल दूंगा। और PIB हमारे यूट्यूब चैनल पर आएगा कुछ दिन, उसके बाद पेड कोर्स में आएगा। चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में कौन से राज्य की सरकार ने आदिवासी और जो दलित हैं, दलित मतलब होता है शेड्यूल कास्ट या अनुसूचित जाति, और आदिवासी यहाँ पे मतलब tribal, schedule tribe ST community, उनको 50 वर्ष की आयु तक पहुंचने पर पेंशन लाभ प्रदान करने की घोषणा करी है। आंसर है झारखंड। झारखंड की सरकार एक स्कीम चलाती है जिसमें जो सीनियर सिटीज़न हैं, यानी कि जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है, या जो दिव्यांग लोग हैं, या जो विधवाएं हैं, या एकल महिला हैं, या उन महिलाओं को जिनके उनके पतियों ने छोड़ दिया है, तो इन सबको वो एक पेंशन देती है 1000 रुपये महीना उनके बैंक अकाउंट में दिया जाता है। अब इसमें जो सीनियर सिटीज़न है उनको 60 नहीं बल्कि 50 में ही वो पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी, 1000 रुपये महीना। ये घोषणा करी हेमंत सोरेन ने, झारखंड के मुख्यमंत्री। इनकी पार्टी का नाम है Jharkhand Mukti Morcha. Jharkhand Mukti Morcha, is that clear? और झारखंड में और भी बहुत सारी चीज़ें अभी अभी हुई हैं रिसेंटली जो आपको याद रखनी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल झारखंड में सबसे बड़ा जो तितली पार्क है पूर्व भारत का यानी ईस्टर्न इंडिया का, वो बना है कहाँ पे? इस जगह को बोलते हैं और मांझी। और मांझी जो है यहाँ पे भगवान बिरसा बायोलॉजिकल पार्क है, जैवीय पार्क है, भगवान बिरसा जैव पार्क, बिरसा चिड़ियाघर जिसे बोलते हैं, और मांझी में वहाँ पे सबसे बड़ा तितली पार्क बना है पूर्वी भारत का। इसके अलावा झारखंड में एक अबुआ आवास योजना शुरू हुई है। अबुआ आवास योजना में 8 लाख घर बनाने हैं झारखंड सरकार को गरीबों के लिए 2026 तक। कितने घर बनाने हैं, क्या टारगेट है? 8 लाख 2026 तक। और घर बनाने के लिए 2 लाख रुपया पर घर गरीब को दिया जाएगा। 2 लाख रुपए का खर्चा एक घर बनाने के लिए गरीब को दिया जाएगा। इसका नाम है अबुआ आवास योजना और ये 8 लाख घर 2026 तक बनाने हैं। इसी से मिलता जुलती एक अबुआ बीर दिशोम अभियान शुरू हुआ है झारखंड में। अबुआ बीर दिशोम अभियान क्या है? इसमें जो ट्राइबल लोग हैं जो जंगलों में रह रहे हैं उनको कम्युनिटी राइट्स या फॉरेस्ट राइट्स दिए जाते हैं, यानी वन अधिकार अधिनियम फॉरेस्ट राइट्स एक्ट के तहत उन्हें वन अधिकार दिए जाते हैं। उनको ज़मीन का टुकड़ा जंगलों में किराए पे, लीज पे दिया जाता है, जिससे वो उस पर खेती करें या जो भी करें अपना गुजारा कर सकें।
झारखंड मुख्यमंत्री ने एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च करी है जिसका नाम है जी गुरुजी, जी गुरुजी मोबाइल ऐप। इस पे बच्चे ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं, ऑनलाइन एजुकेशन के लिए ये लॉन्च करी है। झारखंड में एक जगह है खूंटी, जो अर्जुन मुंडा की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, हमारे जनजातीय कार्य मंत्रालय के जो मंत्री हैं खूंटी। खूंटी से प्रधानमंत्री मोदी ने क्या लॉन्च करी? पीएम जनमन योजना। पीएम जनमन योजना। और प्रधानमंत्री जी ने एक चीज़ और लॉन्च करी थी वहां से, क्या लॉन्च किया था वहां से? विकसित भारत संकल्प यात्रा। विकसित भारत संकल्प यात्रा। ये पीएम जनमन योजना जो अति संवेदनशील या अति गरीब जो ट्राइबल ग्रुप हैं, जिन्हें पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप बोलते हैं, 75 ट्राइब्स भारत में ऐसे हैं, उनके लिए शुरू की गई थी। क्या झारखंड में लिथियम के भंडार मिले हैं क्या? हाँ मिले हैं। झारखंड में लिथियम के भंडार मिले हैं कोडरमा जिले में, ठीक उसी तरह जिस तरह लिथियम के भंडार जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में और राजस्थान के नागौर जिले में मिले हैं। Is that clear? और अभी मैं कल ही देख रहा था कि जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, उन दोनों ने कहा है कि राजस्थान में भीलवाड़ा में भी लिथियम के भंडार हैं, कितने हैं उस बात की पुष्टि नहीं हुई है, और कोडरमा में भी कितने हैं उस बात की पुष्टि नहीं हुई है। जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल हैं उन्होंने कहा अभी यहाँ पे और रिसर्च होगा ये सुनिश्चित करने के लिए कि एग्जैक्ट भंडार कितने हैं, लेकिन कोडरमा में लिथियम के भंडार हैं इस बात में कोई दो राय नहीं है। और झारखंड ने एक बिल भी पास कराया अभी अभी, 1932 खटिया बिल। ये क्या होता है? खटिया क्या होता है? खटिया मतलब होता है जमीन के रिकॉर्ड्स, लैंड रिकॉर्ड। तो झारखंड में 1932 के जो खटिया यानी लैंड रिकॉर्ड में जिनका नाम है वही लोग झारखंड के हैं, बाकी लोग झारखंड के नहीं हैं। तो ये डिसाइड हुआ है 1932 में जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं, जमीन के कागज़, उन पे जिसका नाम झारखंड का है बस वही लोग झारखंड के नागरिक कहे जाएंगे, बाकी कोई नहीं। और झारखंड में एयरपोर्ट है देवघर एयरपोर्ट। वैसे आपको एक अंदर की बात बता दूं, अंदर की मतलब कि सार्वजनिक उतनी ज़्यादा नहीं हुई, अभी मीडिया में नहीं आई है। प्रधानमंत्री मोदी बहुत ही जल्द दो एयरपोर्ट्स का उद्घाटन करेंगे झारखंड में, एक है बोकारो और एक है दुमका एयरपोर्ट। ये दोनों एयरपोर्ट बन के तैयार हो गए हैं और अब कभी भी हो सकता है उद्घाटन। जितना मैंने पढ़ा है जनवरी के महीने में ही हो जाएगा, लेकिन अभी तो जनवरी शुरू हुआ है, तो जब करेंगे तब मैं आपको बता दूंगा। ये दो नए एयरपोर्ट बने हैं, बोकारो और Dumka. Is that understood और नॉट? और ये दुमका जिला अभी अभी न्यूज़ में क्यों आया था ये मैं आपको भी बताता हूँ। वैसे देवघर एयरपोर्ट न्यूज़ में क्यों आया था? क्योंकि देवघर ने सिर्फ 3200 मीटर की रोशनी में प्लेन को उतार दिया, विजिबिलिटी थी, दृश्यता थी सिर्फ 3200 मीटर, जबकि अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन संगठन कहता है कि 5000 मीटर की तो दृश्यता होनी चाहिए विमान को उतारने के लिए। इतनी कम लो विजिबिलिटी में भी इन्होंने जो है इसको उतार दिया। तो ये दुमका जिला न्यूज़ में इसलिए आया था क्योंकि झारखंड का सबसे बड़ा पुल जिसकी लंबाई है 2.34 किलोमीटर, ये पुल जो है कौन सी नदी पे बना है? मयूराक्षी नदी। मयूराक्षी नदी पे बना है। तो इसका उद्घाटन हेमंत सोरेन ने करा है दुमका में, और इसका नाम अपने पिता शिबू सोरेन के नाम पे रखा है। तो इस ब्रिज का नाम होगा दिशोम गुरु शिबू सोरेन सेतु।
दिशोम गुरु शिबू सोरेन सेतु, ये इसका नाम होगा, राइट। और झारखंड में, हाँ, झारखंड के पूर्व जो मुख्यमंत्री हैं, क्या नाम है उनका? रघुबर दास, राइट। रघुबर दास ये पहले गैर जनजातीय मुख्यमंत्री थे झारखंड के। तो रघुबर दास अभी कौन से राज्य के गवर्नर बने हैं? ओडिशा के गवर्नर बने हैं गणेशी लाल के बाद, गणेशी लाल के बाद। तो झारखंड में एक और योजना स्टार्ट हुई है, मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना। ये क्या है? मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना ये है कि जो ग्राम यानी गांव के जो लोग हैं उन्हें काफ़ी चलना पड़ता है बस पकड़ने के लिए, अब नहीं पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि बस पकड़ने के लिए उतना स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ग्राम गाड़ी योजना में स्पेशल बसें चलाई जाएंगी जो ग्रामीण मार्गों से शहर मुख्यालय तक हर दिन चलेंगी। छोटी बसें होंगी ये, 22 से लेकर 42 सीटर तक की ये बसें होंगी। तो पंचायतों के अंतर्गत ये बसें चलाई जाएंगी, राइट। तो ये सारी चीज़ें याद रखिए। झारखंड में मैंने स्पेशल फोकस किया था क्योंकि और भी चीज़ें हैं, बता देता हूँ आपको। जैसे नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल यानी आदि महोत्सव जो है वो जमशेदपुर में हुआ है अभी अभी, ठीक है, आदि महोत्सव, राष्ट्रीय जनजातीय फेस्टिवल। और जूही नाम का जो हाथी है बेतला नेशनल पार्क में एशिया वुमेन्स हॉकी चैंपियनशिप का मैस्कॉट था जिसे भारत ने जीता, ये चैंपियनशिप रांची में हुई थी। और बेनी सागर एक जगह है पश्चिम सिंहभूम जिले के पास, बेनी सागर गांव, वहां पे अभी भी खुदाई करी है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। गोड्डा में 1600 मेगावाट का थर्मल पावर प्लांट अदानी ने बनाया है, जिससे बिजली जो बनेगी वो बांग्लादेश को दी जाएगी। एक्चुअली क्या है, झारखंड के एक बच्चा रोज ईमेल करता है कि सर प्लीज़ कुछ झारखंड के current अफेयर बता दो, झारखंड में भी कुछ लोकल एग्जाम आने वाले हैं। तो मैंने कहा चलो झारखंड के 10-15 जो सबसे इंपॉर्टेंट current अफेयर थे वो मैंने आपको बता दिए। जम्मू कश्मीर का जगन्नाथ मंदिर, वहाँ पे गोले मेला का आयोजन हुआ, ये किस जिले में है? देखो जगन्नाथ मंदिर भारत में दो जगह है। प्राचीन जगन्नाथ मंदिर की बात करें तो जगन्नाथ भगवान विष्णु के अवतार हैं, ये आपको पता होगा, भगवान विष्णु का ही एक रूप है भगवान जगन्नाथ। तो जम्मू कश्मीर में है एक तो देखो उड़ीसा वाला तो सबको पता होता है, जो पुरी में है जगन्नाथ मंदिर, जो सबसे भव्य, सबसे पुराना, सबसे बड़ा, बहुत ही शानदार मंदिर है। लेकिन एक मंदिर बहुत कम लोग जानते हैं कि उधमपुर में भी है जम्मू कश्मीर में, भगवान जगन्नाथ का बहुत पुराना, बहुत प्राचीन, बहुत भव्य है, जिसको आप फोटो में देख रहे हैं। और यहाँ पे साल में 2 बार लगता है गोले मेला, और विंटर में भी लगा, समर में एक पहले लगता है। अभी जो विंटर में लगा उसमें यह माना जाता है कि इस दिन से जो रात है वो छोटी होनी शुरू हो जाती है और दिन लंबा होना शुरू हो जाता है। वैसे आपको बता दूं, आप जानते ही होंगे सर्दियों में रात लंबी होती है, दिन छोटे होते हैं, लेकिन ऐसा माना जाता है इस दिन कश्मीर में कि रातें अब से छोटी होने लगेंगी और दिन अब से लंबे होने लगेंगे। Is that clear? तो ये ध्यान रखिए। और यहाँ पे आपको ये भी बता दूं, जम्मू कश्मीर में बहुत ठंड पड़ रही है अभी। आपने वो सुना है चिल्लई कलां? देखो जम्मू कश्मीर में जो शीत ऋतु होती है यानी जो विंटर सीजन होता है उसको हम 3 भागों में बांटते हैं। एक होता है चिल्लई कलां। चिल्लई कलां मतलब बहुत ही ज़्यादा ठंड, ऐसी ठंड जो हिला के रख दे वैसी ठंड। ये 40 दिन तक होती है। कब से कब तक? 21 दिसंबर से लेके और 31 जनवरी तक, 40 दिन, इसको बोलते हैं चिल्लई कलां। उसके बाद ठंड थोड़ी सी कम हो जाती है, उसे बोलते हैं चिल्लई खुर्द।
चिल्लई खुर्द ये चलता है, चिल्लई खुर्द 20 दिन तक चलता है। कब से कब तक? 31 जनवरी से लेके और 19 फरवरी तक, ठीक है, ये चलता है। फिर एक 10 दिन का टाइम आता है जब ठंड और कम हो जाती है, जिसे बोलते हैं चिल्लई बच्चा। ये चलता है 10 दिन, तो ये चलता है 19 फरवरी से लेकर और 2 मार्च तक। तो वहाँ का विंटर सीजन 3 भागों में बांटा जाता है। चिल्लई कला मतलब बहुत ज़्यादा ठंड, उसके बाद चिल्लई खुर्द, चिल्लई खुर्द को हम स्मॉल कोल्ड भी बोलते हैं अंग्रेजी में, यानी ठंड कम हो जाती है तो स्मॉल कोल्ड। और चिल्लई बच्चा मतलब बेबी कोल्ड, मतलब और कम हो जाती है तो चिल्लई बच्चा। तो विंटर सीजन अगर आपको जाना है, अगर स्नोफॉल देखनी है तो चिल्लई कला में जाओ, अगर बाहर ज़्यादा घूमना है वो करना है तो चिल्लई बच्चा में जाओ। और बीच कैसा ठंड चाहिए कि इतनी ज़्यादा भी नहीं कि बिल्कुल ही बर्फ़ हो, लेकिन उतनी कम भी नहीं, तो फिर चिल्लई खुर्द में जाओ। इसी हिसाब से आप अपना जो जम्मू कश्मीर में पर्यटन है वो प्लान कर सकते हैं। कौन से राज्य की सरकार सिर्फ 450 रुपये में आपको घरेलू गैस सिलेंडर दे रही है? देखो, अशोक गहलोत जब गए थे तो जाते जाते 500 रुपये कर गए थे, अब उससे भी कम कर दिया है भजन लाल शर्मा ने, जो राजस्थान के नए मुख्यमंत्री हैं, 50 रुपये और कम कर दिया है। अब आपको 450 रुपये में सिलेंडर मिलेगा राजस्थान में 1 जनवरी 2024 से। Is that clear? तो ये किनको मिलेगा? ये उनको मिलेगा जो प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना के लाभार्थी हैं, उन्हें मिलेगा, और कुछ बीपीएल परिवार हैं उन्हें भी मिलेगा, राइट। तो आप जानते हैं प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना, इसमें पहले ही आपको अच्छी खासी सब्सिडी मिल रही है और मार्केट जो प्राइस है 900 रुपये, लेकिन अब 450 मिल जाएगा, मतलब सब्सिडी के बाद 900 रुपये है गैस का जो सिलेंडर है। अब 450 में, यानी 450 रुपये आपके अकाउंट में डीबीटी के थ्रू डलवा दिए जाएंगे, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के थ्रू, तो फिर आप सिर्फ 450 में उसे ले पाएंगे। Is that clear? और ये प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना, अभी प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना 3 साल के लिए बढ़ा दी है। इसको चलाता है ministry of petroleum and natural gas, यानी हमारा तेल और गैस मंत्रालय। और यह योजना 2016 में बलिया यूपी से शुरू की थी प्रधानमंत्री मोदी ने, मई 2016। और प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना 3 साल के लिए बढ़ाई है, यानी 2023-24 से लेके 2025-26 तक। और इसमें हमारा टारगेट है कि अगले 3 सालों में 75 लाख कनेक्शन और दिए जाएंगे। अब 10 करोड़ कनेक्शन हम ऑलरेडी दे चुके हैं। 10 करोड़ भी जो व्यक्ति था वो थी एक महिला, मीरा मांझी, अयोध्या में, जिनके घर अभी अभी प्रधानमंत्री मोदी गए थे, जिनका घर वीणा चौक के पास है। वीणा मैंने आपको बताई थी, वीणा डिजाइन करी थी रामवंजी सुतर ने, रामवंजी सुतर ने। और जो चौक है लता मंगेशकर चौक, वो डिज़ाइन किया था मिस्टर मोहंती, जो उड़ीसा से हैं। तो ये बस आपको ध्यान रखने वाली चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें हैं, इनको आपस में कनेक्ट करिए और उसके बाद पढ़ाई करिए। हाल ही में फेलिक्स तक्सेदी ये कौन से देश के राष्ट्रपति फिर से बन गए हैं? ये अफ्रीका का देश है, ये है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो। इस देश को पहले बोलते थे जायरे और इसकी राजधानी है किनशासा, कोंगो नदी के किनारे है। और एक और देश है कोंगो नदी के किनारे जिसका नाम है कोंगो। तो कोंगो अलग है और कोंगो लोकतांत्रिक गणराज्य अलग है। ये जो कोंगो है उसकी राजधानी है ब्राजाविले और ये कोंगो अटलांटिक सागर से लगता है, तटीय है। लेकिन जो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो है वो कोंगो के कोंगो के पूर्व में आता है। तो दो अलग अलग कंट्री हैं। वैसे अभी एक रिपोर्ट आई थी WHO की, उसमें यह बताया गया दुनिया में मलेरिया के केसेस सबसे ज़्यादा कौन से देश में हैं। तो पहले नंबर पे था नाइजीरिया और दूसरे नंबर पे था Democratic Republic of Congo. Democratic Republic of Congo. वैसे अफ्रीका का एक देश और न्यूज़ में आया था, बल्कि दो, एक तो माली और एक अंगोला। ये न्यूज़ में क्यों आए थे? अंगोला ने ओपेक को छोड़ दिया है, तेल बेचने वाले देशों का संगठन जिसका हेडक्वार्टर वियना में है, उसको छोड़ दिया है किसने? अंगोला ने। और माली क्यों न्यूज़ में आया? क्योंकि जो शांति दूत मिशन होता है यूएन का, जिसे बोलते हैं पीस कीपिंग मिशन, माली में खत्म कर दिया यूएन ने। अब वहां पे शांति सैनिक तैनात नहीं किए जाएंगे। इस मिशन का नाम था मिनुस्मा। फुल फॉर्म याद रखने की जरूरत नहीं है, शॉर्ट में याद रखो मिनुस्मा। हाल ही में ब्रिटेन ने एक दवाई बनाई है वोजा। ये मार्केट में वोजा के नाम से बेची जा रही है। इसमें जो सॉल्ट है, जो काम करता है, अंदर जो केमिकल है वो है फेजोलेंटेंट। अब ये इसका क्या मतलब होता है, ये इनमें फ़र्क क्या होता है? देखो, आप दवाई बाजार में खरीदने जाते हो, एक दवाई का नाम है क्रोसिन, एक दवाई का नाम है डोलो, लेकिन ये अलग अलग ब्रांड की हैं, है ना। इनमें अंदर जो सॉल्ट है वो तो सेम है, पैरासीटामोल। पैरासीटामोल क्या है अभी? पैरासीटामोल जेनरिक मेडिसिन है। जेनरिक मेडिसिन मतलब जो नमक के अंदर जो सॉल्ट है, जो रसायन है, जो काम करता है वो पैरासीटामोल है। अब अलग अलग कंपनी अलग अलग नाम से बेच रही हैं। अब आप प्रधानमंत्री जनौषधि केंद्र में जाएंगे तो पैरासीटामोल के नाम से ही ले लो, जेनरिक ड्रग बेची जाती हैं, सस्ती दवाइयाँ मिलती हैं। लेकिन ब्रांडिंग का खर्चा भी तो होता है। आप किसी एक्टर एक्ट्रेस से उसकी एडवर्टाइज कराएंगे, आप जो है ब्रांडिंग करेंगे, वो करेंगे, उसका खर्चा होता है, इन्फ्लुएंसर को पे करेंगे। तो क्रोसिन महंगी मिलेगी, डोलो भी महंगी मिलेगी, लेकिन पैरासीटामोल सिर्फ खरीदेंगे तो सस्ती मिल जाएगी। पैरासीटामोल एक जेनरिक ड्रग है और क्रोसिन और डोलो व्यावसायिक नाम है, अलग अलग कंपनियों के नाम है। ये कमर्शियल नेम है या ट्रेड नेम है, समझ में आया? अब इसमें जो काम करने वाला रसायन है वो है फेजोलेंटेंट और दवाई बाजार में व्योजा के नाम से बेची जा रही है, तो इसे ब्रिटेन की कंपनी बेच रही है। ये मेनोपॉज की दवाई है, तो आंसर है मेनोपॉज, ठीक है। और कंपनी का क्या नाम है जो बेच रही है इसे? कंपनी का नाम है अस्टेलास। अस्टेलास कंपनी है, ASTELLAS, और ये ब्रिटेन की कंपनी है। अब मैं आपको बताता हूँ मेनोपॉज क्या होता है। महिलाओं में जो मासिक धर्म होता है वो मेनोपॉज पे खत्म हो जाता है, यानी महिलाएं मेंस्ट्रुएशन खत्म कर देती हैं उनकी शरीर में प्राकृतिक रूप से जो है, इसलिए इसे मेनोपॉज बोलते हैं। मेंस्ट्रुएशन पे पॉज लग जाता है, रोक लग जाती है अपने आप। कई महिलाएं 40, कई 45, कई 50, कई 55, अलग अलग उम्र होती हैं जिसमें महिलाएं मेनोपॉज हिट करती हैं, और उस समय महिलाओं के लिए वो समय आसान नहीं होता, क्योंकि मनोवैज्ञानिक रोग हो जाते हैं। कईयों को लगता है वो बहुत बूढ़ी हो गई हैं, उम्र उनकी ख़त्म हो गई है, जवानी चली गई है, या जो एडल्ट वाला वो है वो चली गई हैं। इस तरह की साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो जाती हैं कि मैं मृत्यु के नज़दीक हूँ। शरीर में बहुत हार्मोनल चेंजेस होते हैं, और एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जिसको बोलते हैं हॉट फ्लैशेस। महिलाओं को हॉट फ्लैशेस होते हैं, यानी शरीर में अचानक बहुत ज़्यादा पसीना आता है, बहुत ज़्यादा कंपन, पसीना आना, बहुत ज़्यादा हीट जो है शरीर में निकलती है, तो वो भी एक प्रॉब्लम रहती है, राइट। क्योंकि हमारे ब्रेन में जो टेम्परेचर कंट्रोल की चीज़ें होती हैं, तो एस्ट्रोजन वगैरह को वो वो रिप्लेस नहीं हो पाता, एस्ट्रोजन कम हो जाएगा तो उस वजह से भी प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसकी दवाई है। यानी ये दवाई जो मैंने आपको बताई व्योजा यानी फेसोलिटेंट, जो एस्टेलास कंपनी ने बनाई है ब्रिटेन की, ये दवाई हॉट फ्लैशेस पे काम करेगी, महिलाओं के शरीर में एक टेम्परेचर को लेके एक इक्विलिब्रियम मेंटेन करेगी और उनको रिलीफ देगी। क्लियर? तो ये दवाई। बाकी देखो दवाइयाँ आती हैं एग्जाम में, इसमें कोई शक नहीं है, अब तो काफ़ी आने लगी हैं कोविड के बाद जो क्वेश्चंस आते हैं। तो मैं आपको 2-3 दवाइयाँ और बता देता हूँ। टाटा कैंसर हॉस्पिटल आपने सुना होगा, मुंबई में जो है टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्ध कैंसर का हॉस्पिटल है भारत में। टाटा कैंसर हॉस्पिटल ने अभी अभी दवाई बनाई है बेंगलोर की कंपनी IDRS laboratory के साथ मिलके। किस चीज़ के लिए? कैंसर के लिए बनाई है, लुकीमिया, ब्लड कैंसर। इस दवाई में जो नमक है वो है 6 मरकैप्टोप्यूरिन। और दवाई को बाजार में किस नाम से बेचा जाएगा? प्रीवेल। प्रीवेल कौन बेचेगा? IDRS labs. Tata ने इसके साथ मिलकर बनाई है। दवाई का है 6 मरकैप्टोप्यूरिन, इसमें रसायन है और दवाई बाजार में प्रीवेल के नाम से बेची जाएगी। भारत की पहली दवाई है जो कैंसर के लिए मुंह के रास्ते से ली जाती है। अब मैं आपको एक दवाई और बताता हूँ, इसी कंपनी ने बनाई है, IDRS laboratory ने, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी यानी परमाणु ऊर्जा विभाग भारत सरकार के साथ मिलकर। ये भी कैंसर की दवाई है, इसका नाम है एक्टोसाइट टैबलेट। एक्टोसाइट टैबलेट ये भी बनाई है कैंसर के लिए। और कैंसर के लिए भारत की पहली कार टी थेरेपी यानी काइमो जो काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर होता है, हमारे जो टी सेल होते हैं बेसिकली टी सेल एक तरह के वाइट ब्लड सेल होते हैं, इनको एक्टिवेट कर दिया जाता है। तो ये एक कंपनी ने बनाई है ये थेरेपी, कंपनी का नाम है इम्यूनो एक्ट, IIT Bombay की ये एक कंपनी है और इसको बाजार में नेक्स्ट कार 19 के नाम से बेचा जा रहा है। ये भी कैंसर के लिए है। और एक चिकनगुनिया के लिए दुनिया की पहली दवाई बन गई है। चिकनगुनिया एक रोग होता है, हड्डियों में दर्द होता है बहुत ज़्यादा, बहुत पेन होता है चिकनगुनिया में, बुखार भी आता है। तो चिकनगुनिया की दवाई का नाम है इक्सचिक। चिक मतलब चिकनगुनिया, CHIQ, इक्सचिक, राइट। किसने बनाई है? ये फ्रांस की एक कंपनी है वलनेवा, उसने बनाई है, वलनेवा ने बनाई है। तो इस तरह की जो दो चार और दवाइयाँ मैंने आपको बता दी। कौन से बैंक ने रूपे नेटवर्क पर भारत का पहला कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड लॉन्च करा है जिसका नाम है ई स्वर्ण? स्वर्ण मतलब गोल्ड, तो ई स्वर्ण को लॉन्च करा है इंडस इंड बैंक ने, तो आंसर है इंडस इंड बैंक। क्या है ये कार्ड? ये बेसिकली ये है, अब यूपीआई को क्रेडिट कार्ड के साथ भी जोड़ दिया गया है, राइट। आप यूपीआई पेमेंट करते हैं तो वहाँ पे क्रेडिट कार्ड पे भी अपना यूपीआई में जो भी खर्चा कर रहे हैं क्रेडिट कार्ड में भी उसे करवा सकते हैं, चढ़वा सकते हैं। तो ये कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड है, आप इससे यूपीआई पेमेंट कर पाएंगे और ये रूपे प्लेटफॉर्म पे एनेबल्ड है। इसमें आपको कई तरह के बेनिफिट दिए जा रहे हैं, जैसे 1% फ्यूल सरचार्ज, मतलब जितना भी आप पेट्रोल डलवाएंगे 1% कैशबैक आ जाएगा। और इसमें 15 लाख रुपए का साइबर फ्रॉड प्रोटेक्शन भी आपको दिया जा रहा है, यानी 15 लाख रुपए तक अगर कोई साइबर फ्रॉड होता है तो उसकी भरपाई भी इंडसइंड बैंक करेगा।
तो इंडसइंड बैंक काफ़ी इनोवेट कर रहा है। अभी अभी उन्होंने एक डिजिटल पेमेंट ऐप भी निकाली थी जिसका नाम है इंडी, और डायमंड के व्यापारियों के लिए उन्होंने प्रोग्राम स्टार्ट करा है जिसका नाम है Indus solitaire programme. Indus solitaire programme. तो इंडस सॉलिटेयर जो प्रोग्राम है, इंडस सॉलिटेयर प्रोग्राम डायमंड के व्यापारियों के लिए इंडसइंड बैंक ने शुरू करा था। खैर इसके बारे में बैंकिंग अवेयरनेस में चर्चा करेंगे ज़्यादा। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने शाही ईदगाह मस्जिद परिसर के सर्वेक्षण की अनुमति दी। यह उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? और अब सुप्रीम कोर्ट ने भी अनुमति दे दी है। सबसे लेटेस्ट रिपोर्ट ये आई है, सुप्रीम कोर्ट ने स्टे नहीं लगाया इस पर। शाही ईदगाह मस्जिद कहाँ है? मथुरा में है। मथुरा में जो भगवान राम कृष्ण भूमि जन्मभूमि जो है, जिसे बोलते हैं श्री कृष्ण जन्मभूमि, जो संस्थान है, पूरा कॉम्प्लेक्स है, परिसर है जो, उसमें बहुत सारे मंदिर हैं और उनमें से एक मंदिर था जिसको बोलते थे, क्या बोलते थे, जिसको औरंगजेब ने तोड़वाया था। तो वहीं पे केशव देव मंदिर, केशव देव मंदिर कहते हैं 5000 साल पुराना है। बहुत लंबी कहानी है इस मंदिर को लेके कि द्वापर युग का मंदिर है, 5000 साल पुराना, और मथुरा में है। तो इसको मंदिर को, केशव देव मंदिर को तोड़वा दिया गया था औरंगजेब के ऑर्डर पे, और उसके बाद वहाँ पे बनी थी शाही ईदगाह मस्जिद, जो आज भी वहाँ पे मौजूद है। अब यहाँ पे सर्वे कराया जाएगा। सर्वे में बेसिकली ये चेक करेंगे कितना पुराना है ये, और साइंटिफिकली जांच होगी। और ऐसी ही जांच ज्ञानवापी मस्जिद में भी हो रही है, जो कि वाराणसी में है, जहाँ पे कहते हैं कि एक शिवलिंग मिला और भगवान शिव का मंदिर होता था वहाँ पे। तो वहाँ पे भी ये इस तरह का जो सर्वे है वो चल रहा है, दो जगह पे चल रहा है, यहाँ पे भी और अब शाही ईदगाह मस्जिद परिसर में भी ये सर्वे कराया जाएगा। और 1670 में, सन 1670 में औरंगजेब के ऑर्डर पे ये जो मंदिर है केशव देव मंदिर, ये तोड़ दिया गया था। Is that clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। एंड्रियो मेला गुफा, यहाँ पे बहुत ही पुरानी जो है प्रागैतिहासिक यानी कहते हैं प्री हिस्टोरिक पेंटिंग मिली है, रॉक कला चित्र मिले हैं। ये गुफा कहाँ पे है? ये गुफा मादागास्कर में है, जो कि अफ्रीका का द्वीप है, अफ्रीका के अंतर्गत आता है ये, और बहुत बड़ा द्वीप है मादागास्कर। अफ्रीका का सबसे बड़ा आइलैंड है ये मादागास्कर। तो मादागास्कर से हमारे रिश्ते अच्छे हैं। इंडियन ओशन यानी हिंद महासागर में ये लोकेटेड है। Is that clear? तो यहाँ पे एंड्रियो मेलो जो गुफा है, एंड्रिया ममेलो केव, वहाँ पे बहुत ही पुरानी रॉक कला चित्र मिले हैं। क्या भारत में भी कोई गुफाएं हैं बहुत अच्छी? बहुत सारी हैं। जैसे एक तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है मध्य प्रदेश में, क्या बोलते हैं उन्हें? भीमबेटका की गुफाएं, भीमबेटका की गुफाएं। कैलोटिस वांगी नाम की एक नई प्रजाति मिली एक जानवर की चाइना में। तो किस जानवर की प्रजाति है? एक तरह की छिपकली है, लिजर्ड है, और इसका नाम है कैलोटिस वांगी। तो चाइना में अभी अभी इसकी खोज हुई है। तो चाइना में आपको एक दो चीज़ें और बता दूं, चाइना में दुनिया की ज़मीन के नीचे सबसे बड़ी लेबोरेटरी बनी है, दुनिया की सबसे गहरी लेबोरेटरी ज़मीन के भी नीचे, ये ज़मीन है तो ज़मीन के नीचे आ गया मैं 2400 मीटर, यानी लगभग 2.5 किलोमीटर में ज़मीन के नीचे आ गया, इतनी नीचे है ये। चाइना के सिचुआन राज्य में स्थापित की गई है। इस लेबोरेटरी का नाम है डर्फ, DURF, डर्फ। ज़मीन के 2400 मीटर नीचे दुनिया की सबसे डीप लेबोरेटरी। और चाइना की एक कंपनी है लैंड स्पेस, इसने अभी अभी एक रॉकेट भेजा। पहली बार उस रॉकेट में जो ईंधन इस्तेमाल हुआ वो था मीथेन और लिक्विड ऑक्सीजन।
मीथेन, मीथेन होता है CH4 और तरल ऑक्सीजन O2, इनको मिक्स करके पहली बार दुनिया में रॉकेट भेजा गया जिसमें ईंधन था मीथेन और लिक्विड ऑक्सीजन को मिक्स करके ईंधन का इस्तेमाल किया गया। तो रॉकेट का क्या नाम था? ज़ुक 2Y3, ZHUQUE, Zhuque 2Y3 नाम का रॉकेट, ज़ुक 2Y3। और चाइना ने अभी अभी इजिप्ट के साथ मिलकर एक सैटेलाइट छोड़ी है जिसका नाम है मिस्र सैट, मिस्र सैट 2। तो ये चाइना ने किसके साथ, किस देश के साथ मिलकर बनाई है? इजिप्ट के साथ मिलकर बनाई है, इजिप्ट के साथ मिलकर बनाई है। हाल ही में पश्चिम बंगाल की सरकार ने बांग्लार माटी बांग्लार जल इसको राज्य गीत घोषित करा है। ये किसके द्वारा लिखा गया? ये रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया, बांग्लार माटी बांग्लार जल। और ये अनाउंस पहले हो गया था, लेकिन इसमें अब ये भी कहा गया है कि जितने भी सरकारी फंक्शन होंगे उनमें भी ये अनिवार्य होगा और इसको गाया जाएगा 1 मिनट 59 सेकंड में। 1 मिनट 59 सेकंड, जो भी वहाँ पे ऑफिशियल फंक्शन होंगे उसमें इसको गाया जाना कंपलसरी कर दिया है बंगाल की सरकार ने। और बंगाल की सरकार ने यह भी कहा कि पहला बैसाख, जिसे वहाँ की भाषा में पोइला बॉयशॉक बोलते हैं, ये राज्य दिवस के रूप में मनाया जाएगा। बंगाल में 15 अप्रैल और बांग्लादेश में 14 अप्रैल को ये दिन मनाया जाता है, राइट। शुभ नववर्षो, हैप्पी न्यू ईयर बोलते हैं ना, शुभ नववर्षो। तो ये कब होता है बंगाल में? 15 अप्रैल को। पहला बैशाख बंगाली कैलेंडर का पहला दिन होता है ये। और बांग्लादेश में ये शोभा यात्रा मंगल त्यौहार के रूप में मनाया जाता है और पहला बैशाख के रूप में मनाया जाता है बंगाली लोगों के द्वारा। वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, झारखंड और असम की बरक घाटी में यह त्यौहार मनाया जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में एक रोग बहुत तेजी से फैल रहा है जिसको नाम दिया गया है ज़ॉम्बी डियर डिजीज। ये ज़ॉम्बी डियर डिजीज जो है ये किस नाम से जाना जाता है? ये क्रॉनिक वेस्टिंग डिजीज है, क्रॉनिक वेस्टिंग डिजीज है और इसका नाम है ज़ॉम्बी डियर डिजीज। ये वहाँ के हिरणों में बहुत तेजी से फैल रहा है। कहाँ पे? Yellowstone national park. America में मैंने आपको दो नेशनल पार्क बताए थे जो इंपॉर्टेंट है, एक तो येलोस्टोन नेशनल पार्क और एक योसेमिटे नेशनल पार्क, ये सबसे फेमस है। योसेमिटे नेशनल पार्क पर्यटन की दृष्टि से ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस रोग का कोई इलाज, कोई वैक्सीन कोई अभी तक नहीं आई है। किसमें फैलता है ये? ये मेनली हिरणों में फैलता है, ये जानवरों में फैलता है जिन्हें बोलते हैं सर्विड्स। सर्विड्स में क्या क्या आता है? सर्विड में एक तो आते हैं हिरण यानी डियर, एक आते हैं एल्क और एक आते हैं मूज। ये तीन तरह के जानवर हैं जिन्हें सर्विड बोलते हैं। उनमें ये काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है और ये ब्रेन को अटैक करता है। ये यानी एक तरह से जिस हिरण को इसने अटैक किया वो मतवाला हो जाएगा। तो ये ब्रेन और नर्वस टिश्यू को अटैक करता है। जैसे आपने मैड काउ डिजीज सुना होगा, ये उसी तरह का है कुछ कुछ। किस राज्य ने 108 स्थानों पर एक साथ सूर्य नमस्कार करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? तो 108 स्थानों पे 4000 से ज़्यादा लोगों ने एक साथ सूर्य नमस्कार किया। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड गुजरात में बना है, गुजरात सरकार ने बनाया, तो आंसर है गुजरात। और जैसे फॉर एग्जाम्पल मोढेरा सूर्य मंदिर में किया गया। मोढेरा सूर्य मंदिर मेहसाणा जिले में आता है और मोढेरा सूर्य मंदिर जो है राजा भीम प्रथम, चालुक्य वंश के राजा, उनके समय में बना था। पुष्पावती नदी के किनारे है ये, तो यहाँ पे भी किया गया। तो ऐसे गुजरात में 108 अलग अलग स्थानों पे जो है वो सूर्य नमस्कार किया गया, राइट।
One of the most important question, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस स्थान पर पहले पूर्ण girl Sainik school Samvid Gurukulam girl Sainik school का उद्घाटन किया? देखिए भारत कितनी तेजी से बदल रहा है। सैनिक स्कूल कब खोले थे? सैनिक स्कूल किसने खुलवाए, मतलब किसने कहा कि सैनिक स्कूल भारत में होने चाहिए? 1961 में वी.के. कृष्ण मेनन, जो उस समय भारत के रक्षा मंत्री थे, वी.के. कृष्ण मेनन, तो उन्होंने कहा कि भारत में सैनिक स्कूल होने चाहिए जिनमें काफ़ी बच्चे ट्रेनिंग शुरू से ही उनको सेना में जाने के लिए भर्ती होगी। यहाँ से वो सीधे NDA Khadakwasla Pune या इंडियन नेवल अकेडमी केरल वगैरह में चले जाएंगे सीधे यहाँ से, उनमें काफ़ी पहले से डिसिप्लिन होगा। तो सैनिक स्कूल भारत में खोलने शुरू हो गए, ठीक है। अब सैनिक स्कूलों में सिर्फ बॉयज़ होते थे, लड़कियाँ नहीं होती थी। अब पहली बार सैनिक स्कूलों में लड़कियाँ कहाँ पे जो है उनको एडमिशन दिया गया, मेरा आपसे ये सवाल है। पहले मैं आपको इसका आंसर बता दूं। आंसर है वृंदावन मथुरा, वृंदावन मथुरा यूपी, ठीक है। चलिए अब मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री बताता हूँ। मैंने आपको बताया 1961 में वीके कृष्ण मेनन ने कहा भारत में सैनिक स्कूल होने चाहिए। सैनिक स्कूल कौन से मंत्रालय के अधीन आते हैं? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, रक्षा मंत्रालय के अधीन आते हैं। तो भारत में 2018 में पहली बार ये अनाउंसमेंट हुआ, अब से सैनिक स्कूलों में जो है लड़कियां भी पढ़ेंगी। कौन से सैनिक स्कूल में? सब पहला सैनिक स्कूल कौन सा था जिसमें लड़कियों को एडमिशन दिया गया? ये था छिंग चिप। ये मैंने उस समय पढ़ाया था 2018 में, छिंग चिप सैनिक स्कूल जो मिजोरम में, और ये क्वेश्चन उस साल कई एग्जाम्स में आया भी था। Chhingchhip, CHHING CHHIP, Chhingchhip सैनिक स्कूल जो मिजोरम में है, ये भारत का पहला सैनिक स्कूल था जहां पे लड़कियों को एडमिशन दिया गया। और वहां से देखिए अब ऐसा सैनिक स्कूल भारत में खुला है, ऐसा सैनिक स्कूल भारत में खुला है जिसमें सिर्फ लड़कियां होंगी, लड़के होंगे ही नहीं। और ये कहाँ पे खुला है पहला ऐसा? ये खुला है जिसका नाम है संविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल, वृंदावन मथुरा में खुला है। इसमें 870 लड़कियों को एडमिशन दिया जाएगा, लड़का एक भी नहीं होगा, राइट। तो ये ध्यान रखिए। और चिंगचिप वाला भी याद रखो, क्या पता आ जाए, वो भी याद रखो। बाकी कितने सैनिक स्कूल हमें खोलने हैं? 100। भारत सरकार का लक्ष्य है 100 सैनिक स्कूल जो हैं वो हमें खोलने हैं। और अभी 33 34 कुछ हैं एग्जिस्टिंग, 33 तो वह चल ही रहे हैं एग्जिस्टिंग, और ये एक और हो गया तो 34 हो गए, मतलब इस गर्ल्स वाले को मिला के 34 सैनिक स्कूल अब हो गए हैं। वित्त मंत्रालय की हालिया जानकारी के अनुसार scheme for special assistance to states for capital expenditure investment के तहत कौन सा राज्य सबसे अधिक प्राप्त करता रहा? क्वेश्चन को आसान बना देता हूँ। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? दो तरह का व्यय, दो तरह का खर्चा होता है, एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर, एक होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर जैसे आपको हॉस्पिटल बनाना है तो एक बार का खर्चा है, वहाँ पे आप हॉस्पिटल का ढांचा बनाएंगे, वो एक बार का खर्चा है, या मशीनें लगाएंगे। लेकिन डॉक्टर्स को सैलरी हर महीने देनी है, वो आपका बार बार खर्चा है, वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। जो एक बार इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए खर्चा है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है। यानी जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए, जैसे आपने पुल बनाया तो वो जो पुल बनाया है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, समझ में आया? तो कैपिटल एक्सपेंडिचर वो खर्चा होता है जो आपको एक बार करना होता है इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए, उसको बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर या कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी बोल सकते हो, राइट। तो अब कोविड के बाद क्या हुआ, राज्यों के पास पैसा कम पड़ गया, राज्यों की कमाई नहीं हुई, लोगों ने टैक्स नहीं भरा, बिजनेस पिट गए। तो केंद्र सरकार ने एक स्कीम चलाई जिसका नाम था scheme for special assistance to states for capital expenditure. यानी राज्यों को क्या देंगे, लोन, क्योंकि राज्यों के पास पैसा है नहीं, तो कितना पैसा देंगे? तो अभी तक 1,67,518 करोड़ रुपए का जो लोन है वो हमारे राज्यों को भारत के दिया जा चुका है 4 साल में। और इसमें सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता कौन रहा है? तो यहाँ पे मैप में देखिए, सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता रहा है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को इसमें से 22,857 करोड़ का लोन मिला, तो आंसर है इसका यूपी। दूसरे नंबर पर रहा बिहार। मैप में देखिए, बिहार को मिला 16,680 करोड़ का लोन और तीसरे नंबर पर रहा मध्य प्रदेश। ठीक है, ये अमाउंट आपको याद नहीं रखना कितना मिला, बस याद रख लो पहले नंबर पर रहा यूपी, दूसरे नंबर पर बिहार और तीसरे नंबर पर मध्य प्रदेश। कुछ राज्य ऐसे हैं जिन्हें 1 रुपया लोन नहीं मिला, जैसे आंध्र प्रदेश, केरल, मणिपुर, पंजाब, इन्हें 1 रुपया भी नहीं मिला अब तक वित्त मंत्रालय से। कई ऐसे हैं जिन्हें 1-2% मिला है, जैसे हरियाणा, उत्तराखंड वगैरह, इन्हें सिर्फ 1-2% ही मिला है। तो कईयों को कम मिला है, कईयों को ज़्यादा मिला है। अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थे इस योजना में। ठीक है, ये योजना कब शुरू की गई थी, ये एक अच्छा सवाल है। वित्त मंत्रालय के द्वारा स्टार्ट की गई थी वित्तीय वर्ष 2020-21 में, कोविड पेंडेमिक जब अपनी उफान पे था, राइट। और जब ये शुरू की गई थी तब इसमें एलोकेशन था 1.3 लाख करोड़ कि भाई इतना लोन हम देंगे, 1.3 लाख करोड़। और किन चीज़ों के लिए लोन देंगे, क्या कुछ भी बना दोगे तो लोन मिल जाएगा? नहीं। तो इसमें 8 पार्ट्स हैं, 8 पार्ट, जैसे part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, और उनमें एक्टिविटी लिखी है कि इन्हीं के लिए मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो पार्ट 3 और पार्ट 4 की बात करें तो इनमें अर्बन प्लानिंग, अर्बन फाइनेंस, शहरी तब्दीली, उसके लिए। पार्ट 5 कहता है कि पुलिस वालों के लिए रहने के लिए घर बनाओ, उनके परिवारों के लिए, उसके लिए। पार्ट 6 कहता है कल्चरल डाइवर्सिटी वगैरह जो है, वन मतलब वो सब आप प्रमोट करो, one district one product scheme शुरू करो, एक जिला एक उत्पाद, इन सब के लिए। तो हर पार्ट में अलग अलग एक्टिविटी लिखी है। जैसे पार्ट 7 कहता है कि लाइब्रेरी बनाओ, पंचायत लेवल पे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ, ये सब करो। तो हर पार्ट में एक्टिविटी लिखी है और वही एक्टिविटी अगर राज्य करेंगे तो उसी के लिए लोन मिलेगा, बाकियों के लिए नहीं मिलेगा। तो इसमें ये भी पूछ सकते हैं कितने पार्ट हैं, तो याद रख लो 8 पार्ट हैं। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के संबंध में हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार दिसंबर खत्म होने तक कुल कितने आयुष्मान कार्ड भारत में बांटे गए हैं? 28.45 करोड़, 28.45 करोड़। और उनमें 49% जो कार्ड है महिलाओं को बांटे गए हैं, तो महिलाओं को काफ़ी फायदा इससे हुआ है। अब तक लगभग भारत के 55 करोड़ लोग इससे एलिजिबल हैं इस योजना में। 55 करोड़ इंडिविजुअल ऐसे हैं भारत में, तो 28 करोड़ तो हमने बांट दिए, 55 करोड़ एलिजिबल है, यानी अभी काफ़ी हमें 27 करोड़ और बांट रहे हैं, राइट, क्योंकि 55 करोड़ लोग हैं जो एलिजिबल हैं आयुष्मान भारत के लिए। एक परिवार को एक साल में 5 लाख रुपए तक का इसमें खर्चा हॉस्पिटल का दिया जाता है। और कई जगह पे अभी ये योजना कैशलेस भी हो गई है, हर जगह नहीं हुई है, कई जगह हो गई है कैशलेस।
बाकी कई राज्य ऐसे हैं जो नहीं चला रहे इसे, नहीं चलाना भाई हमें। जैसे उड़ीसा, बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना चलती है वहाँ पे, इसमें 5 लाख इसमें मिलते हैं, लेकिन महिलाओं के लिए 10 लाख तक जा सकते हो। इसी तरह राजस्थान में चिरंजीवी योजना जिसमें 25 लाख रुपए मिलते हैं एक परिवार को। इसी तरह आंध्र प्रदेश में चलती है YSR Aarogyasri, उसमें भी 25 लाख कर दिए अब तो 5 गुना, पहले 5 लाख थे, अभी बढ़ा के 2 दिन पहले ही 25 लाख करें। तो कई राज्यों में नहीं चलती आयुष्मान भारत। आयुष्मान भारत योजना 23 सितंबर 2018 को शुरू की थी पीएम मोदी ने, तो ये भी 5 साल पूरे कर चुकी है। क्लियर? तो टोटल जो है इसमें अभी 28 करोड़ 45 लाख आयुष्मान भारत कार्ड बांटे जा चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस योजना को लागू कौन करता है भारत में? नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन DRDO ने अपना स्थापना दिवस मनाया, 66वां कब मनाया? DRDO कब बना था? DRDO बना था 1 जनवरी 1958 को, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। 1 जनवरी 2024 को इन्होंने अपना 66वां स्थापना दिवस मनाया। DRDO के चेयरमैन हैं समीर कामत, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और ये रक्षा मंत्रालय के अधीन काम करता है। इस समय DRDO की 52 लेबोरेटरी हैं, 52। और DRDO की एक लेबोरेटरी है HEMRL, high energy material research laboratory Pune. इसने अभी अभी एक सॉफ्टवेयर बनाया है। इस सॉफ्टवेयर का नाम क्या है? इस सॉफ्टवेयर का नाम है क्वांटिटी डिस्टेंस सॉफ्टवेयर। ये क्या करेगा ये सॉफ्टवेयर? ये जो एक्सप्लोजिव्स हैं, जो हम एक्सप्लोजिव्स यानी बम वगैरह जो बिछाते हैं, उसके लिए हमें कितनी क्वांटिटी बम की बिछानी है और कितने डिस्टेंस पे बिछानी है वो सब कैलकुलेट करेगा, ठीक है ना, काफ़ी प्रिसीजन के साथ। तो क्वांटिटी डिस्टेंस सॉफ्टवेयर DRDO के लिए किस लेबोरेटरी ने अभी अभी बनाया है 2 दिन पहले? HEMRL Pune. ये क्वेश्चन आ सकता है। बाकी DRDO ने काफ़ी बड़े बड़े काम करे, जैसे फॉर एग्जांपल DRDO ने अस्त्र मिसाइल बनाई है, भारत की पहली एयर टू एयर मिसाइल है ये अस्त्र, ये बनाई है DRDO ने। DRDO ने डिफेंस सिस्टम बनाया है D4, जिसको बोलते हैं D4। Rashtrapati Bhavan की सुरक्षा कर रहा है इस समय D4। G20 summit में भी ये यूज़ किया गया था D4, DRDO ने बनाया है। DRDO का एक जहाज है INS Sagar Dhwani, INS Sagar Dhwani research vessel है, रिसर्च करने के काम आता है। ये ओमान भेजा था सागर मैत्री योजना के तहत, रिसर्च वगैरह करने भेजा था ओमान, और भी कई देशों में गया था ये। तो वरुणास्त्र टॉर्पेडो बनाया है, वरुणास्त्र पानी में जहाज से लॉन्च करेंगे, पनडुब्बी से लॉन्च करेंगे इसे दुश्मन के जहाज को खत्म करने के लिए। रेयर अर्थ परमानेंट मैग्नेट बनाने वाली जो फैक्ट्री विशाखापट्टनम में लगाई थी, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का जो विशाखापट्टनम में कैंपस है वहाँ पे रेयर अर्थ परमानेंट मैग्नेट, खुद प्रधानमंत्री मोदी ने इसका उद्घाटन किया था। तो DRDO ने काफ़ी बड़े बड़े काम करे 2023 में। प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस शहर में 27वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया? पिछले साल ये युवा महोत्सव कहाँ पे हुआ था? हुब्बली, कर्नाटक में। इस साल हो रहा है नासिक, महाराष्ट्र में, गोदावरी नदी के किनारे है नासिक, त्र्यंबकेश्वर मंदिर है यहाँ पे।
देखो 12 जनवरी को विवेकानंद जी का जन्मदिन होता है, स्वामी विवेकानंद, हम उसे राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं। और 12 से 16 जनवरी 4 दिन तक चलता है, 5 दिन हो गए मतलब 12, 13, 14, 15, 16, 5 दिन तक चलता है राष्ट्रीय युवा महोत्सव। यहाँ पे युवा आते हैं, 7500 के आसपास युवा आएंगे और सांस्कृतिक कार्यक्रम वगैरह सब कुछ होंगे वहाँ पे, अलग अलग राज्यों से आएंगे। तो इस बार कई तरह के कल्चरल प्रोग्राम यहाँ पे होंगे, ठीक है। 12 से 16 तक होगा ये। और युवा महोत्सव 1985 में स्टार्ट हुआ था, अब 27वीं बार जो है ये हो रहा है, राइट। तो कौन कराता है इसे? इसे कराता है हमारा खेल और युवा मामलों का मंत्रालय, यानी मिनिस्ट्री ऑफ नेहरू युवा केंद्र संगठन, जो कि ministry of youth affair and sports के अधीन आता है। तो नेहरू युवा केंद्र संगठन इसे करवाता है, जो ministry of youth affair and sports के अधीन आता है। 27वां युवा महोत्सव नासिक में होगा। रानी मार्गरेट द्वितीय, इन्होंने कहा राजगद्दी छोड़ रही हूँ। कहाँ की रानी थी ये? ये रानी थी डेनमार्क की। काफ़ी उम्र हो गई है इनकी, पिछले 52 साल से रानी है वहाँ की, ये बहुत उम्र हो गई है। अब इनका बेटा डेनमार्क का राजा बनेगा, राइट। तो डेनमार्क की रानी थी और इनका बेटा बनेगा। अब बेटे का क्या नाम है? बेटे का नाम है Frederik Andre Henrik Christian. Frederik Henrik Andre Christian, is that clear? तो ये ध्यान रखिए। और राजा रानी कौन बनते हैं ये डिपेंड करता है बड़ा कौन है उम्र में। जैसे क्वीन एलिजाबेथ थी ना, वो उम्र में बड़ी थी प्रिंस चार्ल्स से, तो क्वीन एलिजाबेथ बनी। अब क्वीन एलिजाबेथ के मरने के बाद बने प्रिंस चार्ल्स, समझ में आ रहा है आपको? तो कई बार इंग्लैंड में रानी होती है, कई बार राजा होता है, डिपेंडिंग ऑन कौन बड़ा है। अब मान लो माता पिता के 3 बच्चे हैं, तो उनमें जो बड़ा है वो बनेगा। वो कई बार महिला भी हो सकती है, कई बार बच्चा लड़की भी हो सकती है, लड़का भी हो सकता है, ऐसे चलता है काम। खैर इतना डिटेल में मत जाइए, बस याद रखिए रानी मार्गरेट जो हैं ये डेनमार्क की रानी है। अब ये अपनी राजगद्दी छोड़ रही हैं और अपने बेटे फ्रेडरिक हेनरिक एंड्रे क्रिस्टन को राजा बना रही है। तो ये था हमारा वीडियो 2 जनवरी का। मैंने आज एक वो कराया था पोल ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में, कि वीडियो क्या 20 मिनट से ऊपर जाए, तो उसमें बहुत सारे बच्चों ने कहा नहीं 20 मिनट में ही रखिए, और 20 मिनट में ही मेरी पूरी उम्मीद वो रहती है। कई बार क्या है क्वेश्चन ऐसे फंस जाते हैं कि बहुत एक्सप्लेनेशन जो है वो रिक्वायर्ड होती है, इसलिए बस ये हो जाता है। बाकी मेरी पूरी कोशिश रहेगी 20 मिनट के अंदर अंदर ही काम हो जाए। और मैं आपको बता दूं RBI grade B का कोर्स लॉन्च हो रहा है। अगर आप RBI grade B को ड्रीम करते हैं तो फिर ये कोर्स आप ले सकते हैं सिर्फ 7000 में, अगर 5 तारीख से पहले आप परचेज करते हैं। आपको कोड यूज़ करना है GGCA, पूरा कैपिटल में कोई स्पेस नहीं होगा। और मिलते हैं 3 जनवरी के वीडियो में। Thank you for watching StudyIQ।